यह आपकी पुराणी गाई है यह पुराणी गाई की नसल है अच्छा हाँ और इसी की ब्रीड आपके यहां चले है कम से कम 35-40 जैसे चोटे बढ़े करके सब एकी गाई की नसल है यह जगी ओके कितनी उमर की यह दूसरी बार बच्चा दिया है अच्छां गयूं कि यह सब गिर में यह आपके पर समय सब त्यस्री बार बच्चा देने वाली इसको दस लिटर दो दे एक टाइम का 10 लिटर आपके पास वह बूल भी है ना एक बूल एक तीन है मेरे बास इस सवन कपिला बूल है उसका नाम गोपाल सवन कपिला प्योर सवन कपिला क्या नाम रखते है इसका गोपाल प्योर क्या इसके जिब इस होती है इसके प्राव सब यह बाग सब रेड़ करने आख भी ऐसी होती है पूछ में बाल भी एचे पूछ में भी का बाल नहीं होता है आफ ऐसा ही सब यह साड़े तीन साल का हो गया इसके प्राव भी एशा है डेवो अक बाव भी एसे रहते बिल्कुल बिल्कुल है आफ चैरो पाव अब रेडिंग ब्रेडिंग करारो अब है अपने घर का ही इस अब छोटी बच्चा हो बच्चा सब इसकी अच्छा यह सब इन इसे तराम कपीला बोलते हैं उसको इसका ही बच्चा है बच्ची है वो सवन कपीला है यह भी सवन कपीला देखो अच्छा यह वाली भी आप इसाब गोपल की बच्चा है यह उसी की है यह सब बच्चे गोपल के ही है यह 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 वी सवन कपीला यह वह विशन कपीला है वह इसको लिल्यरा बोलते हैं अधी बुल का बच्चा है वह वाली बच्चा जालू गया यह वह प्रेंट है वह प्रेंट है इससे अच्छा च्छा चालू हो गया है अभी तीक हो भी सवन कपीला वह वह बच्च मकडी जो और यह गाई यह यह काम देनु बिलते उसको प्रेंट अधी एड़ कलर नहीं आएगा वो सोनेरी कलर बोलत कि अफिरे उसमें वाल्ड में मिल जाएगे आपको एक कलर में सोनेरी कलर में गोल्डन कलर में नहीं मिलेगे ज़्यादा तक वाइड देशी में इस कलर में बहुत कम मिलेगी ठीक चलू